मैं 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 एक इस बात थोड़ा आगे लेके चलता हूँ और वो ये है कि वो बात ये है कि हमें जो चीज सोचनी है कि जो मुस्तकबिल में पोजीशन डेवलप हुई है वो ये है कि जिस तरह भारत में ये बात की जा रही है और ये हमने ये बात नोट भी की है।
हम्म। और हमारे यहाँ पे मोदी साहब हैं जिनके पास बड़ा स्ट्रांग मैंडेट है। आप जिसे नफरत कहते हैं खास तौर पर इंडिया के हवाले से, मोदी साहब के आने के बाद मैं उसको, और ना सिर्फ मैं, भारत की अक्सरियत अवाम उसको बिल्कुल अलग तरीके से देखती है।
पैट्रियटिज्म।
उन्हें मोदी साहब में एक, आप ये कहें कि मोदी साहब ने आने के बाद उन्हें एक कॉन्फिडेंस दिया है, और कॉन्फिडेंस ये दिया है कि अब हमने छितर नहीं खाने हैं, अब हमने ईंट का जवाब पत्थर से देना है, अब हमने लड़ना है, अब अगर कोई हमारे ऊपर अटैक करेगा तो हम कोई अपोलोजेटिक होकर और अपने यहाँ पर उल जलूल के बयान देकर और कन्नी काटते नहीं फिरेंगे अपनी जिम्मेदारियों से, जैसा कि मुंबई हमलों के दौरान हुआ, पार्लियामेंट अटैक के दौरान हुआ, करगिल के दौरान हुआ, उससे पहले होता रहा।
हेलो दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आपका Amrit's Voice Channel से। आइए सुनते हैं पाकिस्तान के पत्रकार कमर चीमा को और न्यूजीलैंड में रहने वाले भारत के पत्रकार अरविंद जी को। आइए सुनें।
कि अगर आपसे कोई ये पूछ ले कि जी कश्मीर की आवाम को चूर्ण दिया हुआ था पिछले तीस सालों से, और वो राजा फारूक हैदर साहब जैसे कह रहे थे इमरान खान साहब को कि मेरी नानी ख्वाब देखती थी और ये कहती थी और कश्मीर की हर बेटी कि पाकिस्तानी फौज आ रही है सब पगड़ी पहन के, और फिफ्थ ऑफ अगस्त का वाकया हो गया, कोई पाकिस्तानी फौज नहीं आई, कश्मीरियों को भी एक रियलिटी चेक हो गया कि you know हम कहाँ खड़े हैं और हमारी मदद के लिए कोई आएगा या नहीं आएगा। देखें जी, सत्तर बहत्तर साल हो गए हैं हमें एक दूसरे को ये ये चूरन बेचते हुए, और अगर हमने आगे भी यही काम करना है फिर तो ये ये पीस जेस्चर्स और ये खत लिखना एक दूसरे को मोहब्बत के, ये वेस्ट ऑफ टाइम है। और शायद मैं और आप जो बैठ के बात करें वो भी वेस्ट ऑफ टाइम है। हमें ये करना चाहिए, एलओसी को इंटरनेशनल बॉर्डर बनाना चाहिए, ना ही तो कोई एक इंच जमीन इंडिया से पाकिस्तानी कश्मीर की ले रहा है और ना ही आपके यहाँ से कोई इंडियन कश्मीर की ले रहा है। तीन चार वॉर हमने देख लिए हैं माजी में करके और उनका कोई हल नहीं निकला है। इंटरनेशनल कम्युनिटी में एक नए कॉन्फ्लिक्ट के लिए फिलहाल तो मैं बता दूं, आगे का तो मुझे नहीं पता पूरी जिंदगी भर का तो, मगर फॉर द नेक्स्ट डेकेड और टू डेकेड्स कोई चांस नहीं है। पोस्ट कोविड एरा में हमारे पास बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस होंगे, और जब मैं कह रहा हूँ कि बड़े चैलेंजेस तो वो बहुत ही सीरियस किस्म के चैलेंजेस हैं हमारी इकोनॉमी को लेके और लोगों की जिंदगियों को लेकर।
तो हमें उस पर फोकस करना है और उस, और पहली बार है पाकिस्तान में हो रहा है। माजी में ये भी एक प्रॉब्लम थी कि सिविल मिलिट्री जो रिलेशनशिप है आपकी, वो कोई एक पेज पर होते नहीं थे। ये हुकूमत बार बार कह रही है कि government and the military are on the same page और वहाँ से भी उस किस्म का ये बयान आता है। डीजीआईएसपीआर फॉरेन मिनिस्टर को साथ में बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और हमारे यहाँ पे मोदी साहब हैं, जिनके पास बड़ा स्ट्रांग मैंडेट है। मोदी साहब अगर ये भी कहना है इंडिया के लोगों को कि मैं चाहता हूँ भाई एक दिन के लिए तुम टांगे ऊपर सर नीचे करके खड़े हो जाओ तो वो वो भी हो जाएँगे। वो पिछले साल कहा था उन्होंने, तालियाँ बजाओ सारे, वो सबने तालियाँ बजानी शुरू कर दी, थालियाँ पीटनी शुरू कर दी। तो मोदी साहब जो कहेंगे वो हर चीज हो जाएगी फिलहाल तो। तो now is the time to resolve it अगर कोई इसके लिए सीरियस है तो। और उसका हल वही है जी, जो इस ये जो शो हम कर रहे हैं, इसको खत्म करके अगर हम ऑफ द रिकॉर्ड अगर बात करेंगे, वही मसले का हल है, जो हर कोई बात करता है off the record. Private opinion चाहे इंडियन का हो या पाकिस्तानी का हो, वो एक ही है और वो सबको पता है, कोई बोलता नहीं है, मैंने बोल दिया है। तो जिसे आप कहते हैं कि जी ये नफरत का माहौल और ये वो वो एक एक्शन का वो नहीं, वो एक रिएक्शन का एक्शन है चीमा साहब, जो कि मैंने बहुत बार उसका इजहार किया है, तो दोबारा करने में ऐसी कोई वो बात है नहीं। I am sure you are well aware of it. Modi साहब के आने के बाद लोगों को वो कॉन्फिडेंस मिला है। आप उसको डिनाई कर दें कि जी कोई उरी में सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई, कोई बालाकोट में स्ट्राइक नहीं हुई। आपके यहाँ पे एक अलग नैरेटिव है उसको लेकर, हमारे यहाँ पर एक बिल्कुल अलग नैरेटिव है। हमारे यहाँ पर नैरेटिव ये है कि हमने जाके और जो भी हमारे ऊपर दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं, हमने उनका मुँह तोड़ जवाब दिया है। हमारे यहाँ हिस्ट्री में इंडिया और पाकिस्तान में अगर आप देखें, लोगों में जब मैं मैं वो इंसान हूँ जिसने पाकिस्तान देखा है और बहुत सारे पाकिस्तानी दोस्त हैं मेरे, मैं उस वहाँ की सिविल सोसाइटी को जानता हूँ। तो same set of history, same set of events के हमारे बिल्कुल ऑपोजिट व्यूज हैं। तो इस बहस में बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए कि किसका व्यू ठीक है और किसका गलत है। वो नैरेटिव है जो पॉपुलर नैरेटिव है, आपके मुल्क में प्रिवेल करता है और सच या झूठ की उसमें कोई बात नहीं है, वो हमारे यहाँ पर भी एक बयानिया है। तो मुझे लगता है उसको आप वो अपनी जगह पे रहेगा भी, लाख कोई कोशिशें कर ले, लेकिन लोगों को आगे बढ़ना होगा। हमारी तरफ से आप ये बताएँ, मैं अपने व्यूअर्स जो इंडिया से प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, भाई तुम दिल पर हाथ रख के अपने एक बात बताओ, हमने पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर लेकर करना क्या है? एक ज़मीन का टुकड़ा है, उसके ऊपर रहने वाली आबादी सौ फ़ीसद मुसलमान है, वो हमारे किसी काम के नहीं है। आज कश्मीर के अंदर एक करोड़ मुस्लिम्स हैं, उनको अपना बनाने में हमें इतनी मशक्कत पेश आ रही है। चालीस पचास लाख को और गले लगा लो और फिर कॉन्फ्लिक्ट के बगैर वो मुमकिन नहीं है। कॉन्फ्लिक्ट होगा तो उसमें इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको दो दिन जंग नहीं लड़ने आपको देगी। आपके ऊपर इतना प्रेशर आ जाएगा सीज फायर का कि आपको जहाँ है आपको वापस लौट के जाना पड़ेगा। और ये ऐसा नहीं है कि मैं कोई हवा में बातें कर रहा हूँ, ये माजी में हो चुका है। जो भी कंट्री इस किस्म का एक्शन लेगी वो हो चुका है।
नहीं।
कहने को तो अमित शाह साहब ने कहा था ना पार्लियामेंट में कि अक्साई चिन्ह जो है हम जान दे देंगे उसके लिए। तो भाई जान देने के लिए तब से लेकर आज तक दो साल होने को है, आपने अक्साई चिन्ह अपनी जबान से कितनी बार निकाला? जान देने की बात तो बहुत आगे की है। आपने तो आपने तो उसके ऊपर बात ही नहीं करी है। चीमा साहब, मैं बड़ी यहाँ पे बोल्ड किस्म की बात कर रहा हूँ, शायद आपको भी करनी चाहिए, आप डंडी ना मारें। ये बताएँ लाइन ऑफ़ कंट्रोल को इंटरनेशनल बॉर्डर बनाने के लिए क्या ख्याल है आपका?
मैं मेरी जाती राय तो ये है कि मैं समझता हूँ कि जो एग्रीव्ड पार्टी है वो कश्मीरी है।
हम्म। हम्म।
ठीक है? भारत आप अपने एक जगह पे रह रहे हैं, हम अपनी एक जगह पे रह रहे हैं। जो मुतासर लोग हुए वो तो कश्मीरी हैं। तो सबसे पहले तो कश्मीरियों से पूछना चाहिए वो क्या चाहते हैं। सो, अगर हम उनसे पूछ लेंगे
नहीं, क्या पूछना चाहते हैं? ऐसे हम इंडिया के अंदर हमारे जितने भी स्टेट्स हैं, हम सब के अंदर रेफरेंडम नहीं कराने लगे। Jammu Kashmir is an integral part of India.
चले वो आप कह लें, मैं आपको
वो हम नहीं नहीं हम कहने को नहीं कहते हैं, हमारा उसके ऊपर देखें जी, जिस रेफरेंडम को आप बार बार हर पाकिस्तानी बोलता रहता है, खुदारा रहम करें अपने ऊपर भी और दुनिया के ऊपर भी, एक बार उसको पढ़ भी लें, लोगों को ये बता भी दें कि भाई उसमें लिखा क्या है। ये आर्टिकल सिक्स के तहत है हमारा रेजोल्यूशन कश्मीर का, तो आर्टिकल सिक्स की रेजोल्यूशन जो है वो नॉन बाइंडिंग है, उनमें से अगर एक पार्टी भी अग्री नहीं करती है तो उस वो फिर आगे नहीं हो सकता है उसमें कुछ भी।
मैं तो
कोफी अनान साहब से मुझे प्लीज बोलने दें, कोफी अनान साहब ने 2000 आई थिंक एक या के करीब something like that maybe 2004 I mean around that time उन्होंने इंडिया पाकिस्तान और ये तीन चार ममालिक का दौरा किया। वहाँ से उस दौरे के बाद उनसे पूछा गया कश्मीर के रेफरेंडम के हवाले से, तो कोफी अनान साहब का ये बयान है, ऑन रिकॉर्ड है, आप इसको पढ़ सकते हैं। उन्होंने कहा कि ना ही तो अब वो प्लेबिसाइट की कंडीशंस हैं, ना ही वो एरिया है। पाकिस्तान ने को उसी वक्त चाहिए था कि आप जो उस एग्रीमेंट के तहत जो कुछ भी प्लेबिसाइट के तहत उसकी रिक्वायरमेंट्स थी, आप उसको फुलफिल करते, उस वक्त करते। कुछ एरिया आपने चाइना को दे दिया है, हमारा कुछ एरिया 62 की जंग के बाद अक्साई चीन चीन के पास चला गया है, जंग के बाद गया है वो, गिफ्ट नहीं किया हमने। और उसके बाद आप ये देखें कि बहुत कुछ हो गया है। तो अंग्रेजी में कहते हैं ना, lot of water has flown under the bridge since then. तो उन्होंने कहा कि अब ये जो रेजोल्यूशन है, रेफरेंडम की जो बातें हैं, ये मीनिंगलेस हैं। ये ये कोफी अनान साहब की स्टेटमेंट है जो यूनाइटेड नेशंस के हेड थे उस टाइम। तो अगर तो इंटरनेशनल कम्युनिटी जिसको बार बार आप ये याद कराते रहते हैं कि जी यूएन रेजोल्यूशन कराएं, यूएन, खुदारा उसको कोई पढ़ के और बता भी दे कि उनका क्या उनका उन, उनकी अहमियत है। और तो वो आज वो बातें मतलब नहीं बनता उनका करने का।